फ्लेवर्ड नमकीन एक बार बनाएं, महीनों खाएं। दो कप महीन मोटी जो भी सूजी आपके पास है ले लीजिए, ग्राइंडर में डालकर महीन ग्राइंड कर लेना है। एक बड़ी परात में निकाल लेंगे। इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का होना चाहिए, थोड़ा सा दरदरा और बीच बीच में से पिसा हुआ। एक चम्मच नमक डालेंगे और दो बड़े चम्मच मेल्ट किया हुआ बटर, तेल या घी जो भी आपके पास है डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेना है। बंद मुट्ठी वाला मोयन जैसा होता है बिल्कुल उसी तरह का होना चाहिए। अब इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डालते हुए हमें थोड़ा सा गीला गीला आटा गूँथ लेना है, क्योंकि हम सूजी का बना रहे हैं। सूजी पानी सोख कर लेगी और अपने आप आटा थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, न्यू लग रही है, प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और मुझे ये बताइएगा आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। मुझे ये जानना बहुत अच्छा लगता है। गूँथने के बाद आटा इस तरह का एकदम गीला होना चाहिए। ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। आटा सेट होकर रेडी है। मसल मसल के चिकना कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा टाइट लग रहा है दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हैं। ये गुथा हुआ आटा एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल इसी तरह का चाहिए। अगर आपसे ये ज़्यादा गीला हो जाए तब एक से दो चम्मच सूजी डालकर थोड़ी देर और रख दीजिए। अब एक एक लोई बनाते जाएंगे और इसे बेल लेंगे। बेलते समय इसे रोटी के जैसा थोड़ा सा थिक बेलना है, बहुत पतला नहीं करना है। अगर आटा अच्छे से गुथा हुआ है, घी, तेल या फिर मैदे की डस्टिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है। और अब इसे कट कर लेंगे। मैं यहाँ पर इसे स्क्वायर में कट कर रही हूँ। मेरे पास इस तरह का जिगजैग वाला कटर है, इसलिए मैं इससे कट कर रही हूँ। आप इसे नॉर्मल चाकू से भी कट कर सकते हैं, टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसे एक प्लेट में निकालते जाइए, थोड़े-थोड़े बनाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दीजिए। जब तेल अच्छे से गरम हो जाए, फ्लेम को मीडियम कर देना है। तेल में अच्छे से बबल्स आ रहे हैं, इसी समय इसमें सभी रेडी की हुई मठरी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए फ्राई कर लेना है। अगर ये आपस में चिपक भी गए हैं तब भी आप इसे तेल में डायरेक्ट डाल दीजिए, अपने आप धीरे-धीरे ये अलग हो जाएंगे। चम्मच इस तरह से चलाइए, अलग-अलग होना शुरू हो जाएंगे। अब मीडियम फ्लेम पर ही इसे चलाते हुए हमें कलर चेंज होने तक, कलर पिंक होने तक तल लेना है। एक छन्नी में निकालते जाइए, एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। इसे किचन टॉयल पे नहीं निकालना है, छन्नी में निकालना है। छन्नी में निकालने से ये नीचे से सौगी नहीं होते हैं, ठंडा होने के बाद भी क्रिस्पी और खस्ता रहेगा।
इस sooji mathri को आप बिना मसाला लगाए भी सर्व कर सकते हैं, पर मैं इसे दे रही हूँ पुदीने वाला टेस्ट। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक छोटा चम्मच चाट मसाला और अब इसमें ढेर सारा सूखा पुदीना इस तरह से क्रश करके डाल दीजिए या फिर ग्राइंड करके डाल लेना है। मिक्स कीजिए और मठरी के ऊपर कोट कर लीजिए। मैंने आज इसे पुदीना फ्लेवर में बनाया है, आप अपने मनपसंद कोई भी फ्लेवर में बना सकते हैं। ये देखिए कितनी खस्ता करारी बनी है और मुंह में डालते ही खुल जाती है। इस मठरी को बनाने के बाद आप मैदे की मठरी बनाना छोड़ देंगे, ये मेरी गारंटी है।
बहुत टेस्टी बना है, एकदम खस्ता करारा बना है। इसे एयर टाइट कंटेनर में भर कर आप डेढ़ से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं और फिर इसे चाय के साथ एंजॉय कीजिए।
बाहर का ख़राब तेल वाला नमकीन लाकर बच्चों को खिलाने से अच्छा है आप घर में ये सूजी नमकीन ट्राई कीजिए। बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। Bye bye.